Dear students of eleventh class, Directorate of School Education Jammu की जानिब से आपकी होम क्लासेस का जो प्रोसेस चल रहा है उसको आगे बढ़ाते हुए आपका मुदर्रिस Barket Choudhary आपके सामने। अज़ीज़ बच्चों, हमने आपकी पर्शियन के अलेवेंथ की पर्शियन बुक के टेन लेसन जो हैं वो पढ़े और मुझे यकीन है कि जैसा कि हर लेसन के एंड पे आपको होम असाइनमेंट के तौर पे उस लेसन को लिखने के लिए और याद करने के लिए बोला जाता है, मुझे यकीन है कि वो अच्छी तरह से आपको याद होंगे और आपने अपनी नोटबुक्स पे लिखे भी होंगे। आज हम एक नया सबक यानी नेक्स्ट लेसन शुरू करने जा रहे हैं। अपनी बुक्स निकालिए और पेज नंबर थर्टी टू यानी सफ़ा नंबर बत्तीस देखिए, नहीं तो आपकी स्क्रीन पे भी आ रहा है। दर्स याज़दहम लेसन नंबर अलेवन वायाहा व जुमलाहा वोकेबलरी एंड सेंटेंसेस। ये जो टेबल बना हुआ है इसमें पर्शियन और इंग्लिश वर्ड्स लिखे हैं। आपके लिए उर्दू मीनिंग जानना ज़रूरी है, तो आइए शुरू करते हैं। पहला लफ्ज़ है शब, फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है या पर्शियन का, तो इसको इंग्लिश में नाइट कहते हैं। इसका उर्दू मीनिंग है रात। शब रात, इम शब आज रात, इंग्लिश में कहेंगे टू नाइट। दिशब लास्ट नाइट या गुजरी हुई रात। रोज़ दिन और इंग्लिश में डे कहते हैं। इमरोज़ आज, इमरोज़ आज टुडे कहते हैं इंग्लिश में। दिरोज़ येस्टरडे गुजरा हुआ कल, गुजरे हुए कल को पर्शियन में दिरोज़ कहते हैं। सात, सात का मतलब हो गया घड़ी को भी कहते हैं और घंटा को भी। सात दकीका, दकीका का मतलब है मिनट, और इसको मॉडर्न पर्शियन में दकीका पढ़ा जाता है, लेकिन आपने दकीका ही पढ़ना है। आ, सानिया, सानिया मतलब सेकंड। चे, चे का मतलब होता है वट यानी क्या, चे क्या। चंद कैसे, हाउ कहते हैं इंग्लिश में। रुब, रुब्बा हो गया चौथा हिस्सा या क्वार्टर, चौथाई हिस्सा। रुब, रुब अरबी ज़बान का लफ्ज़ भी है, पर्शियन का भी है, तो इसका मतलब है चौथाई हिस्सा। यानी एक घंटे के अगर हम चार हिस्से करेंगे पंद्रह पंद्रह मिनट के, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, तो जो पंद्रह मिनट का एक हिस्सा है, यानी चौथा हिस्सा तो उसको रुब कहते हैं। नीम सात, हाफ़ आवर, यानी आधा घंटा। गुज़श्ता, पास्ट, गुज़रा हुआ। फरदा, आने वाला कल, टुमारो टुमारो। जैसे दी रोज़ हो गया यस्टरडे तो फरदा हो गया आने वाला कल, टुमारो। पस फरदा, डे आफ्टर टुमारो, यानी परसों आने वाला। और इसी तरह से परिरोज़, डे बिफोर यस्टरडे, उसको भी हम परसों कहते हैं उर्दू में, और यानी कल से पहला गुजरा हुआ दिन। एक बार फिर दोहरा लेते हैं। शब रात, इमशब आज रात, दिशब गुजरी हुई रात, रोज़ दिन, इमरोज़ आज, दिरोज़ गुजरा हुआ कल, सात घंटा या घड़ी, दकीका मिनट, सानिया सेकंड, चिह क्या, चंद कैसे, रुब चौथाई हिस्सा, नीम सात आधा घंटा, गुज़श्ता गुजरा हुआ, फरदा आने वाला कल, पस फरदा परसों, परिरोज़ गुजरा हुआ यानी कल से पहला दिन परसों। तो आइए ये सेंटेंसेस शुरू करते हैं। प्रोज नंबर वन है मन दिशाब रोज़ बखाना रफ्तम। मन दिशाब ज़ूद बखाना रफ्तम, सॉरी ये है मन दिशाब ज़ूद बखाना रफ्तम। मैं कल रात जल्दी घर गया। ज़ूद मैंने जल्दी, मन मैंने मैं, दिशाब हो गई गुजरी हुई रात, ज़ूद बखाना रफ्तम मैं कल रात मैं जल्दी घर गया। दूसरा सेंटेंस है मन इमरोज़ बक्लास न रफ्तम। मन इमरोज़ बक्लास न रफ्तम, मैं आज क्लास में नहीं गया। मन इमरोज़ बक्लास न रफ्तम, मैं आज क्लास में नहीं गया। तीसरा है नेक्स्ट पेज देखिए आप थर्टी थ्री, आया शुमा दिशब दर खाना बुदीद। ये क्वेश्चन कर रहा है दूसरे किसी साथी से एक कि आया शुमा, शुमा कहते हैं ना आपको, आया हो गया क्या, दिशब गुजरी हुई रात, दरखाना घर में, बुदीद थे। आया शुमा दिशब दरखाना बुदीद, क्या तुम रात घर पर थे, क्या कल रात आप घर पर थे। तो दूसरा आगे क्वेश्चन के तौर पे आपको पर्शियन सिखाई जा रही है। चौथा सेंटेंस है चे साते अस्त, चे साते अस्त क्या बजा है या क्या टाइम हुआ है, क्या वक्त है। चे साते अस्त, सात कहते हैं ना टाइम को, वक्त को, घड़ी को।
घंटे को, तो यहाँ घंटा नहीं लगेगा बल्कि यानी बजा क्या है, टाइम क्या हुआ है। चे साते अस्त, चे साते अस्त, क्या बजा है, क्या वक्त है। पांचवा जुमला है दिरोज़ शुमा कुजा बुदीद, कल आप कहाँ थे। दिरोज़ गुजरा हुआ कल, शुमा मैंने आप, कुजा मैंने कहाँ, बुदीद थे, कल आप कहाँ थे। नेक्स्ट सेंटेंस है एक सात चंद दकीका दारत, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं। एक सात चंद दकीका दारत, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं। नेक्स्ट है सात दास्त, दस बजे हैं। सात दास्त, दस बजे हैं। सात बजे, द मैंने दस और अस्त मैंने है, दस बजे हैं या है। दस बजे का टाइम हुआ है या दस बजे हैं। रियाज इमरोज नियामत, रियाज किसी का नाम है, एक सेंटेंस सिखाया जा रहा है आपको। रियाज इमरोज नियामत, रियाज आज नहीं आया। नेक्स्ट है शुमा चांता दफ्तर दारिद, शुमा चांता दफ्तर दारिद, तुम्हारे पास कितनी कापियां हैं। चांता कितनी कापियां हैं, दफ्तर मैंने कापी। शुमा आप कितनी कापियां तुम्हारे पास या आपके पास कितनी कापियां हैं। नेक्स्ट है किताब मुज्तबा इंजा नीस्त, किताब मुज्तबा इंजा नीस्त, मुज्तबा की किताब यहाँ नहीं है। उससे आगे अलेवन नंबर यानी ग्यारहवां जुमला मिदाद शुमा दिरोज़ आंजा बूद, मिदाद शुमा दिरोज़ आंजा बूद, तुम्हारी पेंसिल कल वहाँ थी। आंजा वहाँ यानी दूर के लिए। ये क्रोब अज हश्त गुज़श्ते अस्त, आठ बज के पंद्रह मिनट हो चुके हैं यानी सवा आठ बज चुके हैं। ये क्रोब चौथा हिस्सा गुजरना यानी सवा आठ बज चुके हैं। ये रोज़ बीस तो चार सात अस्त, ये रोज़ बीस तो चार सात अस्त, एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। बीस तो चार चौबीस और एक रोज़ हो गया एक दिन, बीस तो चार सात अस्त, एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है एक दकीका शस्त सानिया दारद, एक दकीका शस्त सानिया दारद, एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं। और आखिरी जुमला आपकी एक्सरसाइज से पहले, काशिफ परिरोज़ ने आमदबूद, काशिफ परिरोज़ ने आमदबूद, काशिफ परसों नहीं आया था, काशिफ परसों नहीं आया था। परिरोज़ यानी गुजरा हुआ कल से पहला दिन, काशिफ परसों नहीं आया था। एदाद हाय ज़ेर रा बिखानीद, नीचे दिए गए गिनती को पढ़िए। Learn by heart the following numbers. अब ये गिनती बीस तक हमने पढ़ी थी, बीस से आगे है। बीस तो एक, बीस तो नौ दो यानी बीस एक इक्कीस, इक्कीस बाईस ऐसे। बीस तो एक इक्कीस, बीस तो दो बाईस, बीस तो से तेईस, बीस तो चार चौबीस, बीस तो पाँच पच्चीस, बीस तो शिश छब्बीस, बीस बीस तो हफ्त, बीस तो हफ्त, सत्ताईस, बीस तो हश्त, अट्ठाईस, बीस तो नौ, उनतीस, सी, तीस, चहल, चालीस और पंजाह, पचास। फिर एक बार देखते हैं, ये गिनती सिखाई जा रही है बीस से आगे। बीस तो एक, बीस तो दो, बीस तो सह, बीस तो चार, बीस तो पाँच, बीस तो शश, बीस तो हफ्त, बीस तो हश्त, बीस तो नौ, सी, चहल, पंजाह। इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सताईस, अट्ठाईस, उनतीस और उनतीस, तीस, उसके बाद चालीस और पचास। नेक्स्ट है आपका पेज नंबर थर्टी फोर, तमरीन या एक्सरसाइज। सवाल है ज़ेर पासख बदेहिद। नीचे दिए गए सवालात के जवाब दीजिए। Answer the following questions. Answer the following questions. पहला क्वेश्चन है, आया शुमा इमरोज़ ब बाज़ार रफ्तीद? अगर आप बाज़ार गए हैं तो लिखेंगे बलेद, अगर नहीं तो न खैर। आया शुमा इमरोज़ बाज़ार रफ्तीद, क्या आज आप बाज़ार गए? तो आप लिखोगे न खैर, मान इमरोज़ ब बाज़ार न रफ्तम, नहीं मैं आज बाज़ार नहीं गया। नेक्स्ट है, आया शुमा दिरोज़ ब क्लास आमदीद? आया शुमा दिरोज़ ब क्लास आमदीद? आप लिखोगे भले मन दिरोज़ ब क्लास आमदम, हाँ मैं कल स्कूल आया था। जी हाँ मैं कल स्कूल आया था। आ, आमदम आया, अगर नहीं तो आप लिखोगे न खैर मन दिरोज़ ब क्लास ने आमदम, मन दिरोज़ ब क्लास ने आमदम। ऐसे भी लिख सकते हो, कल मैं स्कूल क्लास में नहीं आया। तो तीसरा है, आया किताब दर क्लास बूद? आप लिखोगे बले किताब दर क्लास बूद, हाँ किताब क्लास में थी। शुमा, चौथा क्वेश्चन है, शुमा चांता दफ्तर दारिस, आपके पास कितनी कापियां हैं? तो आप लिख सकते हो मन पांच दफ्तर दारम, मेरे पास पांच कापियां हैं। मैं आहिस्ता आहिस्ता इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप साथ साथ अपनी नोटबुक पर ये लिखते भी जाएं, पेन और कापी साथ रखा करें जब भी आपको पढ़ाया जाता है। आया मुए रियाज से आस्त, क्या रियाज के बाल काले हैं? तो आप कहोगे भले मुए रियाज से आस्त, हाँ रियाज के बाल काले हैं। आया खालिद मिदाद से आदारत, क्या खालिद के पास काली पेंसिल है? तो आप लिखोगे न खैर खा, खा, खालिद मिदाद स्याह न दारद, न खैर खालिद मिदाद स्याह न दारद, खालिद के पास काली पेंसिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आया मिदाद मन रुए मेज़ अस्त? क्या मेरी पेंसिल मेज़ पर है? रुए यानी पर, क्या मेरी पेंसिल मेज़ पर है? बले मिदाद मन रुए मेज़ अस्त, हाँ मेरी पेंसिल मेज़ पर है। नेक्स्ट है, आया संदली दर क्लास अस्त? तो क्या कुर्सी क्लास में है? संदली कुर्सी को कहते हैं, तो आप लिखोगे बले संदली दर क्लास अस्त, हाँ कुर्सी क्लास में है। नेक्स्ट है, आया पाक कुन रुए संदली अस्त? क्या डस्टर जो है वो कुर्सी के ऊपर है? तो आप लिखोगे न खैर पाक कुन रुए संदली नीस्त, नून ये सीन ते नीस्त। ये साइन ऑफ इंटरोगेशन या सवालिया निशान जो है ये हटा देना है आपने। तमाम सवालात के जो जवाबात जब आप लिखते हो तो जब वो कंप्लीट होता है जवाब, उसके आखिर में सवालिया जुमल, ये सवालिया निशान नहीं आता। दसवां सवाल है, आया कलम मन ज़ेर मेज़ अस्त? क्या मेरा कलम मेज़ के नीचे है? तो आप लिखोगे न खैर कलम मन ज़ेर मेज़ नीस्त, मेज़ के नीचे नहीं है। अलेवन नंबर है चे सात अस्त, यानी क्या बजा है, क्या टाइम हुआ है। तो जो भी टाइम हुआ आप लिख सकते हो। अगर दस बजे का टाइम है तो आप लिखोगे सात दस, अगर ग्यारह का है तो सात याज़दास्त, दवाज़दा कहते हैं बारह को। और आखिरी सवाल है, आया नीम सात व सै दकीका अस्त? आया नीम सात व सै दकीका अस्त? तो आप कहोगे न न खैर सात बराबर दवाज़ अस्त। तो क्या यानी नीम सात व सै दकीका अस्त? तो क्या तैंतीस मिनट हुए हैं? तो आप कहोगे यानी नहीं, न खैर सात बराबर याज़दा अस्त, नहीं बिल्कुल ग्यारह बजे हैं। इस तरह से ये बारह क्वेश्चन कंप्लीट हुए। तो नेक्स्ट है आपका तमरीन का क्वेश्चन नंबर टू, वाया है ज़ीर रा बनफ़ी बसाजिद, यानी ये पॉजिटिव हैं तो इनके नेगेटिव बनाने हैं। Change the following words into negative, ये जो अल्फाज हैं इनके नफ़ी यानी नेगेटिव बनाने हैं। तो जैसे बरदम है लफ्ज़, तो इसको न बरदम, नून साथ में लगाना है, बस पूरा यही रहेगा, इसके बे से पहले नून साथ में, बरदम न बरदम, दीदंद, तो अब लिखोगे न दीदंद, दीद यानी सॉरी दीदेद न दीदेद, रफ्तम न रफ्तम, गोफ्त न गोफ्त, खरीद न खरीद, यानी इसका नेगेटिव ऐसे ही बन जाएगा, बरदम आपने यानी ये चीज़ बरदम मैंने ये चीज़ लाई या मैं लाया तो न बरदम नहीं लाया। दीद दीदेद आपने देखा तो न दीदेद आपने नहीं देखा। रफ्तम गया यानी मैं गया, न रफ्तम नहीं गया। गुफ्त कहा तूने कहा अकेले आदमी के लिए गुफ्त उसने कहा तो न गुफ्त उसने नहीं कहा। ख़रीद ख़रीदा तो न ख़रीद नहीं ख़रीदा। इस तरह से आपकी ये अलेवन लेसन कंप्लीट होते हैं और साथ साथ आप अपनी नोटबुक्स पे होमवर्क के तौर पे लिखते जाइए और इसका ट्रांसलेशन जो है वो उर्दू में याद भी कीजिए। नेक्स्ट लेसन तक के लिए thanks lot फ़ी अमान।